सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं? स्वागत है कक्षा नौवीं विषय हिंदी की कक्षा में Gajendra pandey के साथ। आज आप समझने वाले हैं क्षितिज गद्यखंड से महत्वपूर्ण पाठ Premchand ke phatey jootey, जिनके व्यंग्यकार हैं हरिशंकर परसाई जी। तो आइए समझते हैं पाठ Premchand ke phatey jootey। बच्चों, पाठ समझने से पहले थोड़ी सी जानकारी लेखक के बारे में। लेखक हरिशंकर परसाई जी का जन्म 22 अगस्त 1922 में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित जमानी नामक गांव में हुआ था। उनकी शिक्षा गांव में ही हुई। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए वे नागपुर गए और वहां से हिंदी में उन्होंने एमए किया और उसके बाद उन्होंने अध्यापन कार्य भी किया। 1947 में वे लेखन कार्य में जुट गए। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में उनका निधन हो गया। हंसते हैं रोते हैं, जैसे उनके दिन फिरे, रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, सदाचार का ताबीज़, शिकायत मुझे भी है और अंत में निबंध संग्रह है। ये उनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। स्वभावतः हरिशंकर परसाई जी व्यंग्यकार रहे हैं। अपनी व्यंग्य रचनाओं के माध्यम से न केवल पाठकों को गुदगुदाते हैं, बल्कि समाज में व्याप्त कुरीतियों पर भी करारी चोट भी करते हैं। परसाई जी की भाषा व्यंग्य प्रधान है। वे प्रायः सामान्य बोलचाल की भाषा का प्रयोग करते हैं। Premchand ke phatey jootey शीर्षक निबंध में परसाई जी ने प्रेमचंद के व्यक्तित्व की सादगी के साथ एक रचनाकार की अंतर्भेदी सामाजिक दृष्टि का विवेचन करते हुए आज की दिखावे की प्रवृत्ति एवं अवसरवादिता पर व्यंग्य करते हैं। बच्चों, पाठ की शुरुआत होती है लेखक द्वारा प्रेमचंद जी के चित्र का वर्णन। वे कहते हैं कि प्रेमचंद जी का एक चित्र मेरे सामने है जिसमें वे अपनी पत्नी के साथ दिखाई दे रहे हैं। प्रेमचंद के सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी है। उन्होंने धोती कुर्ता पहना है। उनके गालों की हड्डियां उभरी हुई है। घनी मूंछों के कारण हालांकि चेहरा हरा भरा सा लगता है। पाँव में कैनवास के जूते हैं और उनके फीते भी बेतरतीब बंधे हुए हैं। दाहिने पैर का जूता ठीक है, परंतु बाएं पैर में बड़ा सा छेद हो गया है, जिसके कारण पाँव की अंगुली बाहर आ गई है। इसी फटे जूते को देखकर लेखक की नज़र उस पर ही अटक गई है। हालांकि प्रेमचंद की सादगी का अनुमान इसकी इस पोशाक को देखकर लगाया जा सकता है। इस विषय में लेखक की चिंता Premchand के फटे जूते को देखकर होती है। लेखक Premchand के जूते देखकर चिंता में डूब जाते हैं और सोचते हैं कि अगर फ़ोटो खिंचवाने के लिए यह पोशाक है तो वास्तविक जीवन में उसकी पोशाक कैसी होगी। फिर वे मुंशी Premchand के व्यक्तित्व के बारे में सोचते हैं कि वे दिखावे दिखावा करने वाले व्यक्ति नहीं हैं। उनके अनुसार Premchand हमारे साहित्यिक पुरखे हैं, लेकिन उस फटे जूते के कारण उन्हें भी जरा सी लज्जा महसूस नहीं हो रही है, जैसे यह उनके लिए कोई साधारण बात हो। ये कैसे व्यक्ति हैं कि जब फोटोकार ने Premchand जी को रेडी प्लीज़ कहा होगा, तब परंपरा के अनुसार उन्होंने चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश भी की होगी, परंतु ऐसा लगता है कि Premchand ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लाने की कोशिश कर रहे होंगे। फोटोग्राफर ने बीच में ही क्लिक करके thank you कह दिया होगा और यह भी सोचते होंगे कि यह कैसा आदमी है जो फटे जूते पहनकर फ़ोटो खिंचाने आ गया है। इस हेतु लेखक Premchand जी को परामर्श देते हुए कहते हैं कि यदि इतना ही आवश्यक था तो ढंग के जूते पहन लेते या फ़ोटो ही ना खिंचवाते। हो सकता है कि आपकी पत्नी ने आपसे आग्रह किया हो फ़ोटो खिंचाने के लिए, आप उनका आग्रह नहीं टाल सके। अगर ऐसा था तो किसी से आप फ़ोटो खिंचाने के लिए जूते मांग लेते। यहाँ तक लोग तो मांगे हुए कोट से वर दिखाई तक कर लेते हैं, मांगे हुए मोटर से बारात निकालते हैं, यहाँ तक कि फ़ोटो खिंचाने के लिए बीवी तक मांग ली जाती है। कई लोग तो इत्र लगाकर फ़ोटो खिंचवाते हैं, उन्हें लगता है कि शायद फ़ोटो में खुशबू भी आ जाए। बच्चों, यहाँ पर लेखक दिखावे की परंपरा को व्यक्त करते हुए कहते हैं कि टोपी आठ आने में मिल जाती है, पर उस ज़माने में जूते कम से कम पाँच रुपए के ज़रूर रहे होंगे। कहने का मतलब है कि जिनके पास आर्थिक सक्षमता है वे लोग समाज में सम्मान के योग्य होते हैं और व्यक्ति कितना ही सादगीपूर्ण क्यों ना हो, अगर वे आर्थिक अभाव से ग्रस्त हैं तो समाज में उसकी पूछ परख नहीं होती। और साथ ही साथ यहाँ पर लेखक यह भी कहते हैं कि अगर तुम्हारा जूता फटा हुआ है तो तुम्हें जूता फटे हुए जूते को दिखाना नहीं चाहिए, या तो धोती को थोड़ा सा नीचे सरका लेते तो तुम्हारा फटा हुआ जूता नहीं दिखता। हम पर्दे पर कुर्बान होते हैं और तुम जो है पर्दे का महत्व नहीं जानते। कहने का मतलब है तुम्हें थोड़ी सी भी शर्म या हया नहीं है, तुम फटे जूते पहने हो और फोटो खिंचा रहे हो।
अब व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई जी कहते हैं कि मेरे जूते का हाल भी इतना अच्छा नहीं है, मेरा जूता भी फटा हुआ है, अच्छी दशा में नहीं है, भले ही यह ऊपर से अच्छा दिखाई देता हो, इसका अंगूठे के नीचे का तला फट गया है, पर अंगुली ढकी है। मैं पर्दे का महत्व जानता हूँ, पर शायद तुम पर्दे का महत्व नहीं जानते। तुम फटा जूता पहनकर भी शान से जी लेते हो, परंतु फटा जूता मैं नहीं पहन सकता। और कोई अगर कहे तो फटा जूता पहनकर फोटो तो कभी भी ना खिंचाऊं, चाहे मेरी जीवनी बिना ही फोटो के लिखी जाए। Premchand की विभिन्न रचनाओं के मुख्य पात्रों का नाम लेते हुए वे प्रश्न करते हैं कि तुम्हारा जूता कैसे फट गया है। शायद तुम्हारा जूता बनिए की दुकान के चक्कर लगाते लगाते घिस गया होगा, लेकिन चक्कर लगाने से जूता घिस तो जाता है परंतु फटता नहीं है। कुंभन दास जी का जूता भी फतेहपुर सीकरी आने जाने में घिस गया था। वे हरि का नाम लेना भूल गए थे। शायद तुम किसी ठोक सख्त चीज़ को ठोकर मारते रहे होंगे, जिससे तुमने अपना जूता फाड़ लिया होगा। बच्चों, यहाँ पर सख्त चीज़ कहने का आशय यह है कि पुरानी दर परत जमी हुई कुरीतियाँ या रास्ते का टीला, जिस तरह से रास्ते में टीला हो उसे हम बचकर निकल भी सकते हैं, परंतु ठोकर मारकर उसे हमने अपनी अपना जूता फाड़ लिया। मुंशी Premchand जी को लेखक यही कहते हैं कि रास्ते की कोई बाधा या रुकावट, सामाजिक कुरीतियाँ रही हो जिसे हटाने के लिए तुमने अपना जूता फाड़ लिया। तुम चाहते तो उसे बचकर निकल भी सकते थे, परंतु ये तो समझौते की बात होती और समझौता तुम्हें कभी भी पसंद नहीं था। जैसे गोदान में होरी का नेम धर्म, जिससे वह कभी बचकर नहीं निकल सकता था, उसी तरह ये भी तुम्हारे लिए बिल्कुल नेम धर्म के जैसा ही था। साथ ही साथ पाठ की व्याख्या करते हुए उन्होंने सुजान भगत, हल्कू की गाय खेत चर गई, होरी का गोदान हो गया इत्यादि कहानी के माध्यम से भी उन्होंने इस प्रसंग का उल्लेख किया है कि जिस तरह से ये सारे कर्तव्य उनके नेम धर्म थे, उसी प्रकार ये भी तुम्हारे नेम धर्म ही हैं जिससे तुम आगे बढ़कर निकलना नहीं चाहते। लेखक कहते हैं कि तुम्हारे पाँव की अंगुली हो सकता है ये संकेत करती हो कि जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पाँव की अंगुली से संकेत करते हो। मैं तुम्हारी अंगुली का इशारा समझता हूँ, तुम्हारी व्यंग्य मुस्कान को भी समझता हूँ। लगता है कि तुम हम सभी पर हंस रहे हो क्योंकि हम अपनी अंगुली छिपाए और तलुआ घिसाए चल रहे हैं। कहने का मतलब है सामाजिक कुरीतियों को साथ में लेकर चल रहे हैं, उसे हटाने का या उसे मिटाने का प्रयास हम नहीं कर रहे हैं। अपना तला, अपनी ईमान एवं अपनी इज्जत बचाए हुए हैं, परंतु इन सामाजिक कुरीतियों को और बाधाओं को मिटाने के लिए इसे ठोकर मार मार कर तुमने अपना जूता फाड़ लिया और अपनी अंगुली बाहर निकाल आई, पर पाँव तो बचा लिए और चलते भी रहे। मगर तुम लोगों ने अपनी अंगुली को ढकने के लिए जूते के तले का नाश कर लिया। अर्थात जो भी समाज में कुरीतियां हैं उन कुरीतियों को साथ में ढो रहे हो और जिसके कारण तुम्हें चलना मुश्किल हो गया है। इस तरह तुम समाज के सारे लोगों पर व्यंग्य कर रहे हो। तुम्हारे इस व्यंग्य को, तुम्हारी इस मुस्कान को मैं अवश्य ही समझता हूँ। बच्चों, प्रश्नाभ्यास का अध्ययन करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।